पांडे क्लासेज को ज्वाइन करने के लिए हमारे YouTube channel Pandey classes by Parikshit Pandey को सब्सक्राइब करें।
Good morning all of you. मैं PARIKSHIT PANDEY एक बार फिर से आप सभी का अपने YouTube channel PANDEY CLASSES by PARIKSHIT PANDEY में तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूँ। साथियों, क्लास एट्थ की मैथमेटिक्स में मैंने आपको पिछली क्लास में प्रश्नावली 7.1 प्रश्न संख्या 2 तक आपको मैंने पढ़ा दिया था। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ प्रश्न संख्या 3 जो आपके स्क्रीन पर है। कह रखा है निम्नलिखित के गुणनखंड कीजिए। पहला क्वेश्चन है सात सॉरी जेड माइनस सात प्लस सात X Y minus X Y Z, इसका गुणनखंड करना है। ये बड़ा सिंपल है, वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कॉपी को पूर्णतया मेंटेन रखें, कॉपी बना करके सवाल को अपने सामने या वीडियो देखने के बाद आप लोग हल करें, क्योंकि स्कूल ओपन होने पर ब्लैक बोर्ड पे सवालें लगवाई जाएंगी। कॉपियाँ पूर्णतया मेंटेन चाहिए। मैं बार बार कह रहा हूँ, जो बच्चे कॉपियाँ मेंटेन नहीं रख रहे हैं खुद भागीदार होंगे, खुद जिम्मेदार होंगे इसके, और उनसे बाद में मैं मिलूँगा। तो चलते हैं आपके सवाल की तरफ। तो बच्चों बढ़ते हैं सवाल की तरफ। क्या कह रखा है, ध्यान रखना, यहाँ पे जेड माइनस सात है, तो इसमें इसको पहले व्यवस्थित क्रम में लिखो, जेड माइनस सात, ये माइनस एक्स वाई जेड को पहले लिख लो, एक्स वाई जेड। अब प्लस सात एक्स वाई है, इसको लास्ट में लिख दो, प्लस सात एक्स वाई। ठीक है बच्चों, अब एक ए पद हो गया, एक पद पूरा ए हो गया। इसमें आपको कॉमन लेना है, तो इन दोनों में देखो कॉमन कुछ नहीं है, जब कुछ कॉमन नहीं होता तो वहाँ कितना कॉमन होता है, वन। तो यहाँ हो जाएगा आपका जेड माइनस सात। ठीक है, अब इन दोनों में ध्यान दीजिएगा, एक्स वाई यहाँ भी है, एक्स वाई यहाँ भी है, तो माइनस एक्स वाई कॉमन लेंगे, यहाँ बचेगा आपका कितना, जेड। माइनस और प्लस का गुणा क्या होता है, माइनस। अब बच्चों एक्स वाई बाहर आ गया तो क्या बचा, सात। देख रहे हैं आप लोग। फिर क्या हो जाएगा, ए वन जो है वन को लिख लो, माइनस एक्स वाई जो बाहर है इसको लिख लो, वन माइनस एक्स वाई। ठीक है, एक ब्रैकेट में, दूसरे में क्या हो जाएगा, जेड माइनस सात यहाँ भी है, जेड माइनस सात यहाँ भी है, तो ये हो जाएगा जेड माइनस सात। ठीक है बच्चों, तो यही आपका क्या हो गया, आंसर। ठीक है, क्या हो गया आंसर। दूसरे नंबर सवाल की तरफ, तो बच्चों दूसरा क्वेश्चन है पंद्रह एक्स वाई माइनस छः एक्स प्लस पाँच वाई माइनस दो, इसका क्या करना है, गुणनखंड। कैसे करेंगे ध्यान दीजिए बच्चा। देखो यहाँ पंद्रह एक्स वाई है, इसको लिख लो, कितना, पंद्रह एक्स वाई। ठीक है, ये जो प्लस पाँच वाई है इसको इधर कर लो, ये हो गया प्लस पाँच वाई। अब क्या बचा, माइनस छः एक्स और माइनस क्या, दो। ठीक है, अब एक पद ए हो गया, एक पद ए हो गया। मैंने ऐसा क्यों किया, ताकि कॉमन बन जाए। देखो यहाँ जैसे पंद्रह एक्स वाई, यहाँ पाँच वाई था, भाई पाँच तिहाई पंद्रह कटता है, वाई इसमें भी था, वाई इसमें भी है, वाई को ताकि बाहर ले लें। यहाँ छः एक्स और दो के क्यों किया, क्योंकि दो से छः कटता है, दो तिहाई छः होता है। ठीक, तो इन दोनों में कॉमन लीजिए। यदि पाँच वाई पूरा कॉमन ले लोगे पाँच वाई पूरा कॉमन ले लो, तो यहाँ पाँच तिहाई पंद्रह, यक्स वाई है, वाई बाहर आ गया तो क्या बचा? यक्स, प्लस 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 ही होगा। पाँच वाई जब बाहर आ गया तो क्या बचा बच्चा यहाँ? वन माइनस, अब इसमें दो कॉमन ले लो, कितना? दो, तो दो तिहाई छः, तो तीन क्या? यक्स, माइनस माइनस प्लस हो गया, दो कॉमन आ गया कितना बचा? वन। तो ये दोनों देखो एक जैसे हैं तो इनको एक ब्रैकेट में कर लो, ये दोनों एक जैसे हैं इनको एक ब्रैकेट में, जैसे तीन यक्स प्लस वन एक ब्रैकेट में, दूसरे में क्या? यहाँ पाँच वाई है, पाँच वाई को लिख लो, माइनस क्या? दो, तो माइनस दो। बच्चा यही आपका क्या हो गया? आंसर। ठीक है, तो वीडियो में एट लास्ट तक बना रहा करें, वीडियो पूरा देखा करें। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है A X plus B X minus A Y minus B Y. ध्यान दीजिएगा, इनका करना है गुणनखंड। तो गुणनखंड जब करेंगे बच्चों तो इसको गुणनखंड करेंगे तो ये बिल्कुल व्यवस्थित नहीं करना है। इन दोनों में देखो यक्स नज़र आ रहा है, एक्स को कॉमन ले लो तो बचेगा ए प्लस बी। इन दोनों में माइनस वाई को कॉमन ले लो तो यहाँ ए प्लस बी यहाँ भी हो जाएगा। ठीक है, तो इन दोनों में क्या कॉमन लेंगे? यक्स। यदि यक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ क्या बचेगा? ए और प्लस क्या? बी। ठीक है, माइनस, यहाँ देखो ए वाई बी वाई है तो इन दोनों में वाई है, वाई को बाहर ले लो तो यहाँ क्या बचेगा? ए माइनस माइनस यहाँ क्या हो गया? प्लस, क्या बचा? बी। ठीक है, तो दोनों एक ब्रैकेट में हैं, ए प्लस बी। अब यक्स माइनस वाई एक ब्रैकेट में, यक्स माइनस वाई एक ब्रैकेट में आपका हो गया। तो बच्चों यही आपका क्या हो गया? आंसर। ठीक है, कॉपी मेंटेन रखो, कॉपी बना कर रखो, समझ में ना आए कमेंट्स भी कर सकते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है बच्चों आपकी स्क्रीन पर देख रहे हैं, चौथा नंबर, पंद्रह पी क्यू प्लस पंद्रह प्लस नौ क्यू प्लस पच्चीस। बच्चा एक चीज़ ध्यान रखना, इसमें इन पंद्रह पी क्यू और प्लस पच्चीस पी क्यू को एक तरफ कर लो। देखो कैसे मैं बता रहा हूँ, या तो पहले पच्चीस पच्चीस इसी को लिख लो, पंद्रह पी क्यू प्लस पच्चीस पी को एक तरफ कर लो, और ये पंद्रह लिखा है पंद्रह, तो इस पंद्रह को या चाहे नौ क्यू को पहले कर लो, तो नौ क्यू और प्लस पंद्रह को एक तरफ कर लो। ठीक है, अब इसमें और इसमें आप कामन लीजिए, कामन वही पद होगा जो दोनों में होगा। तो बच्चा पाँच से पाँच कामन लेंगे तो पाँच तिहाई पंद्रह, देखो पी दोनों में था, पी को भी बाहर ले लो, पाँच पी को बाहर ले लो, तो यहाँ बच्चा तीन, और देखो पाँच तिहाई पंद्रह हो गया, पाँच तिहाई पंद्रह, अब पी बाहर आ गया तो क्या बचा यहाँ क्यू, तो क्यू को लिख लीजिए, किसको? क्यू को। अब यहाँ क्या है? प्लस, पाँच से पच्चीस में भाग दो, पाँच बार गया, पी बाहर आ चुका है तो इतना प्लस। अब देखो तीन कामन है इसमें, क्योंकि तीन से नौ और तीन से पंद्रह विभाजित होता है, तो तीन को बाहर लोगे, तीन त्रिक का नौ, थ्री क्यू प्लस और प्लस का गुणा प्लस, तीन से पंद्रह में भाग दोगे, तीन पंचे पंद्रह, देखो दोनों एक जैसे हैं ना, तो तीन क्यू प्लस पाँच एक ब्रैकेट में और पाँच पी, पाँच पी प्लस तीन एक ब्रैकेट में, यही आपका क्या हो गया बच्चा, आंसर। ठीक है, वीडियो को पूर्णतया लास्ट तक देखा करें, अच्छे से मन लगा करके पढ़ा करें। चलते हैं इसके अगले नंबर सवाल की तरफ। अगला क्वेश्चन बच्चों दे रखा है x square plus x y plus नौ एक्स प्लस आठ वाई। अब ये ध्यान रखना है, इनमें कुछ व्यवस्थित नहीं करना है आपको, सब व्यवस्थित है, केवल आपको कामन लेना है। क्या लेना है? कामन लेना है। तो मैं बता दे रहा हूँ कामन, ध्यान दीजिएगा इसमें कामन, तो इन दोनों में देखो यक्स इसमें भी है, यक्स इसमें भी है, यक्स को कामन ले लो, तो यक्स कामन लोगे तो यहाँ क्या बचेगा, यक्स प्लस, भाई यक्स कामन तो यहाँ क्या बचा, वाई। ठीक है, इन दोनों में आठ कामन है तो आठ को कामन ले लो तो यहाँ क्या बचेगा, यक्स प्लस आठ यहाँ से भी बाहर आया तो क्या बचा, वाई। तो दोनों में यक्स प्लस वाई है ना, तो दोनों में क्या है, यक्स प्लस वाई। ठीक है, अब दूसरे ब्रैकेट में यहाँ है देखो यक्स प्लस यहाँ कितना, आठ, तो बच्चा यही आपका क्या हो गया, आंसर। तो प्रश्नावली सात दशमलव एक आज आपकी यहीं पर समाप्त होती है। अगली प्रश्नावली सात दशमलव दो लेकर के मैं उपस्थित हूँगा आपके लिए। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, वहाँ पर आपको सूत्र अर्थात फार्मूले की ज़रूरत होगी। जैसे ये तीन सूत्र तो आप पढ़ ही लीजिएगा, जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो आपने पढ़ा है, ये होता है A square plus B square plus two A B, या इसी को कहते हैं A square plus two A B और प्लस बी स्क्वायर। ठीक है, या ये फार्मूला ए माइनस बी के होल स्क्वायर की ज़रूरत पड़ेगी, जिसमें होगा A square plus B square minus two A B, या इसी को लिख सकते हो A square minus two A B minus two A B और प्लस क्या, बी स्क्वायर। ठीक है, और अगला आपको एक सूत्र और ज़रूरत पड़ेगी कि जैसे A square plus B square, ठीक है, A sorry A square minus B square पहले, ठीक है, A square minus B square, तो ये होता है एक कोष्ठक में ए प्लस बी और एक कोष्ठक में ए माइनस बी, ठीक है। यही आपके क्या रहेंगे बच्चा, यही आपके फार्मूले। तो इनको अगली प्रश्नावली में इनका अध्ययन आपको करना पड़ेगा। लेकिन आज की क्लास में बस इतना ही। नोट कॉपी मेंटेन रखें, मन लगा करके पढ़ें, जो बातें समझ में ना आए आप लोग कमेंट्स करें, ठीक है, या मेरा व्हाट्सअप नंबर है उस पर आप लोग संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों अब चलते हैं, कल आपसे अगली क्लास में मिलेंगे प्रश्नावली सात दशमलव दो लेकर के। आज की क्लास बस इतना ही, धन्यवाद।
पांडे क्लासेज को ज्वाइन करने के लिए हमारे YouTube channel Pandey classes by Parikshit Pandey को सब्सक्राइब करें।